पिछली वीडियो में हमने जाना था कि प्लेटलिट्स क्या होता है प्लेटलिट्स अगर हमारी शरीर में कमी हो गई तो कौन से कारण होते हैं कौन से लक्षन दिखाई देते हैं इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर हमारी शरीर के अंदर प्लेटलिट्स की कमी हो जब भी हमारी शरी के अंदर प्लेटलेट की कमी होती है तो हमें ब्लड प्लाज्मा या फिर प्लेटलेट चड़ाना पड़ता है लेकिन अगर आप यह सायरप का यूज करते हो तो आपको इतने महेंगे ट्रिटमेंट लेनी की जरूरत नहीं पड़ती है चलिए जानते ही कि इसा कौन सायरप है जो इतने जल्दी इतने तेजी से प्लेटलेट को बढ़ाता है हेलो फ्रेंट्स वेल्कूम टू मैइ यूटुब चैनल मेरा नाम है पूजा शाओ प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए सबसे अच्छी और सबसे इफेक्ट्व जो सायरप है वो है टी सा चट किया जाता है आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा लेकिन अगर आपको किसी शॉप में नहीं मिल रहा है तो आप मेडिकल शॉप वाले से कह सकते हो कि इस सायरप का ओडर डाल दो तो वो शाम तक कि आपको बुला कर दे देंगे जिससे आपको आसानी से यह सायर है वह 100 ml की जो है रहती है उसकी मर्पी 247 रुपए में हमें मिल जाता है यह जो दवा है मतलब टी-साइट सायरप है वह एरवेदिक है मतलब आपके शरीर में इसका कोई भी नुकसान नहीं होगा टी-साइट सायरप के अंदर में गिलोय होता है अलोवेरा होता है तुलसी होत से जो लक्षन होते वह भी काफी हद तक के बहुत जल्दी आराम मिलता है और आपके जो प्लेटलेट से वह भी बहुत तेजी से बढ़ने लगता है अगर आपको डेंगू हुआ है उसके वज़े से आपके शरीर में प्लेटलेट की कमी हुई है या फिर किसी भी रीजन से इस कर सकते हैं यह बहुती अच्छी प्लेटलेट को बढ़ाने के लिए अगर आपको डियोड्र प्लेटलेट्स चड़ाने के लिए लेकिन उतना महंगा treatment आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो उस कंडिशन में भी आपके लिए जो टी साइड और वहाती अश्यायरव बहुती और बहुत ही effective syrup प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए तो उस condition में best option होगा आपके लिए टी-side syrup टी-side syrup जो है वो अरवेदिक medicines है मतलब बहुत सारे herbs से बना हुआ है यह जो syrup है आप बच्चे या बड़े दोनों को ही दे सकते टी-side syrup के dosage की बात करें तो यह जो है बड़ों को 10 ml सुबशाम देने के लिए कहा जाता है और जो छोटे बच्चे है उन्हें 5 ml सुबशाम देने के लिए कहा जाता है यह सारप को condition देखके 2-3 महने तक के लिए भी दिया जाता है अगर आपको जो यह सारप पीते हो और आपक यह सारप का यूज करते हैं सिर्फ और सिर्फ 15 दिन के बाद ही अगर आप सीबीसी टेस्ट जो होती है वह फिर से कराऊंगे तो जो सीबीसी की रिपोर्ट होगे उसमें आपको देखने को मिलेगा कि जो आपके प्लेटलेट से वह बड़े हुए आपको दिखेंगे सिर्फ ना हो जाओ या जब तक आप अफोर्ड कर सकते हो तब तक कि आपको सुब एक खाली पेट नारियल पानी पीना है इससे क्या होगा यह जो नारियल पानी है वह आपके शर में सलाइंग का काम करेगा इंस्टन आपके शर में एनरजी लेके आएंगा ठकान कमजोरी को भी लेगा उसके साथ मगर देते हो तो और भी बहुत जल्दी रिकवरी होगी मतलब तीन चीजे देना है आपको टी साइट साहरप नारियल पानी और विनराल जेट या विटाल जेट पावडर लेते हो तो आपको जो लक्षन हो बहुत जल्दी ठीक होने लगेंगा मतलब आप अगर तीनों लेते हो तो बहुत ही अच्छी बात है बहुत ही अच्छा होता है अगर अगर तीनों एक साथ कर सकते हो तो तो तीनों अगर एक साथ करते हो तो बहुत ही जद्ली जो प्लेटलेट्स की कमी है वह आपकी दूर होने लगेगे क्योंकि टी साइट जो साहरप है वो बहुती तेजी से हमारी शरी के अंदर प्लेटलेट्स बढ़ाने का काम करता है जो T-side syrup है वो हमारी शरी में प्लेटलेट्स की कमी को बहुती जल्दी दूर करता है जो T-side syrup है वो बहुती effective है प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए मतलब टी साइड सायरप जो है वो प्लेट फ्लेट्स को बढ़ाने के लिए बेस सायरप है फ्रेंड्स अगर ये वीडियो इंफॉर्मेट्यो लगी हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब की जगा थैंको सो मुच फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में